करवा चौथ व्रत, जिसमें सुहागिन महिलाएं अपने पति यानी सुहाग की लंबी आयु के लिए व्रत रखती हैं। ऐसे में पूजा में सबसे अहम रोल होता है चंद्रमा का, क्योंकि पूरा दिन निर्जला व्रत रखने के बाद चंद्रमा के दर्शन को लेकर महिलाएं काफी उत्साहित होती हैं, क्योंकि चंद्रमा के दर्शन के बाद ही इस व्रत को खोला जाता है और इसी के बाद अर्घ देकर इसे पूरा किया जाता है। लेकिन कई बार ऐसा होता है जब चंद्रोदय का टाइम ना पता होने की वजह से लोग बार-बार छत पर चढ़ते हैं। किसी एक को ड्यूटी दे दी जाती है कि छत पर चढ़कर चंद्रमा निकलते ही शोर मचाकर सबको बता दे। हालांकि इस बार किसी को भी ये ड्यूटी निभानी नहीं होगी, क्योंकि local18 आपको बताने जा रहा है कि करवा चौथ के दिन यानी रविवार को चंद्रोदय दिल्ली एनसीआर में कितने बजे होगा। local18 ने जब दिल्ली के जाने माने ज्योतिषाचार्य गिरधारी लाल जी से बात की तो उन्होंने बताया कि चंद्रोदय का टाइम करवा चौथ के दिन आठ बजकर अट्ठावन मिनट पर होगा, लेकिन सुहागिन महिलाओं को ठीक आठ बजे अर्घ देना होगा। उन्होंने बताया कि अर्घ देते समय चंद्रमा का ध्यान जरूर करें और हो सके तो मंत्र भी पढ़ लें।
मेरा नाम गिरधारी लाल।
हमें ये बताएं कि कल करवा चौथ है, ऐसे में कितने बजे चांद उदय होगा?
सात बज के अट्ठावन मिनट शाम को, रात में।
अच्छा, इतने बजे मतलब चांद उदय हो जाएगा।
हाँ जी।
और कल का कौन सा शुभ मुहूर्त है, क्या है, कुछ बता सकते हैं?
अर्घ देने का तो वही है आठ बजे का टाइम, सात बजे अट्ठावन बजे टाइम अर्घ देने का। वैसे पूरे दिन ही सब बढ़िया है व्रत के लिए, करवा चौथ का पूरे दिन बढ़िया मुहूर्त है।
अच्छा, और अर्घ देने का टाइम जो है वो आठ बजे है।
हाँ, सात बज के अट्ठावन मिनट पे वही आठ बज जाएंगे, फिर अर्घ दिया जाए आठ बजे। चंद्रमा का ध्यान करें, चंद्रमा का मंत्र का जाप करें, चंद्रमा के लिए नमस्कार करें और अपनी प्रार्थना करें सुहाग के लिए, अटल सुहाग के लिए।
सुहागिन महिलाएं कर ले तैयारी, क्योंकि कल चंद्रोदय बहुत जल्दी होने वाला है, उन्हें इसके लिए लंबा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। सात बजकर अट्ठावन मिनट बताया गया है, लेकिन अर्घ देने का शुभ वक्त यानी शुभ मुहूर्त ठीक आठ बजे होगा। सबसे खास बात आपको बता दें कि इस बार करवा चौथ के दिन पूरा दिन शुभ मुहूर्त रहने वाला है। ज्योतिषाचार्य गिरधारी लाल के मुताबिक अगर महिलाएं पूरा दिन चंद्रमा का ध्यान करेंगी और उनका मंत्र पढ़ेंगी तो इससे भी यह व्रत काफी अहम हो जाता है। आपको बता दें कि करवा चौथ कल यानी रविवार को 20 अक्टूबर को मनाया जाएगा, जिसका चंद्रोदय का वक्त ठीक सात बजकर अट्ठावन मिनट पर है। दिल्ली से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, local18।